Hello and welcome friends, I am dr brajpal Singh. And friends, आज जो बात करेंगे वो ये देखेंगे कि जन्म के बाद कुछ दिनों के अंदर या जन्म के बाद कुछ महीनों के अंदर बच्चा अचानक से बहुत तेज़ रोता है, सडनली एक्सेस क्राई स्टार्ट हो जाती है। हम देखते हैं कि बच्चा पहले ठीक था और अचानक से उसने रोना चालू कर दिया है, अब चुप ही नहीं हो रहा है। हम अपनी तरफ से सारे एफर्ट्स कर लेते हैं लेकिन बच्चा चुप नहीं हो रहा। तो यूजुअली कई बार हमने देखा कि पेरेंट्स क्या करते हैं ऐसे में कि वो बच्चे को हिलाते हैं, ज़ोर ज़ोर से हिलाते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर एक चीज़ आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि ये जो हम बच्चे को हिला रहे हैं, क्या ये सही है उसके लिए? क्या ये सही है? अगर सही नहीं है तो कितना गलत है? इसका जवाब मैं आपको अपने इस Video के आखिरी में दूंगा। पर उससे पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये जो यूजुअली बच्चे का एक्सेस क्राई है, इसके पीछे कॉमन कॉजेज क्या हो सकते हैं, इसके पीछे क्या-क्या मुख्य कारण है। तो देखिए, सबसे पहली बात तो है कि वो भूखा हो सकता है, हंगर। दूसरा हो सकता है कि बहुत टाइट क्लोथिंग कर रखी हो, वो भी एक कारण है। तीसरा कॉलिक, कोई पेट में मरोड़े या कोई इस तरह का दर्द आ रहा हो, या फिर कोई डाइपर वगैरह हमने उसे पहनाया हो, वो गीला हो रखा है वहाँ पर, वो एक कारण हो रखा है। उसे नींद आ रही है, स्लीपीनेस के अंदर है, तो वो एक कारण हो सकता है। मुंह में छाले हैं, हमें पता नहीं है, उसके दर्द की वजह से रो रहा है, या कोई इलनेस, कहीं बुखार आ रहा हो, हम उसे मिस कर रहे हैं, वो एक कारण हो सकता है। तो दोस्तों जैसे जैसे समय बीतता है मदर को ये पता चल जाता है कि मेरा बच्चा किस वजह से रो रहा है, ज़्यादातर केसेज में, क्योंकि वो बता देगी कि इसे शायद भूख लग रही है इसलिए रो रहा है, या वो कह देंगे कि अब इसके सोने का समय हो रहा है, ये सोना चाहता है इसलिए रो रहा है। लेकिन कई बार कोई कारण नहीं है, आपने मैंने जितने कारण ये अभी बताए हैं इनमें से भी आपने चेक कर लिया है, कोई उसके अल्सर मुंह में नहीं है, कोई टाइट क्लोथिंग नहीं है, भूखा भी नहीं है, सोया हुआ है, लेकिन वो सडनली क्राई करना चालू कर देगा और बहुत तेज क्राई कर रहा है, चुप ही नहीं हो रहा है। उसके बाद पेरेंट्स ने अपनी तरफ से सब कुछ कर लिया है। ऐसी स्थिति में मैंने पर्सनली देखा है कि मदर अपने आप को गिल्टी फील करने लग जाती है। उसे लगता है कि मैंने ऐसा कुछ खाया तो नहीं है कि जिसकी वजह से मेरे बच्चे को परेशानी हो रही है, कहीं मेरे मिल्क के अंदर ऐसा कुछ चला गया हो। तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, बहुत बढ़िया है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जन्म के बाद ये जो शुरू के चार महीने हैं इनके अंदर बच्चा एक्सेस क्राई करता है और इसे हम एक नॉर्मल रूप में लेते हैं, इसे हम एक नॉर्मल ही उसका एक डेवलपमेंटल का एक पार्ट मानते हैं। ये एक्सेस क्राई वो हो सकती है और इसको नाम देते हैं कई बार हम purple crying. This is known as purple crying. तो यहाँ पर ये जो पर्पल से जो है इसमें क्या मतलब है इसका, इसमें पर्पल में पी से मतलब है पीक, पीक टाइम मतलब कि ये जो पीक टाइम बच्चे का, ये सडनली एक्सेस, एक हेल्दी बच्चा है और सडनली क्राई करने लग गया, लंबे समय तक क्राई कर रहा है, तो ये पैटर्न कैसे आता है कि जन्म के बाद पंद्रह दिन के आसपास ये शुरू होता है और छः से आठ सप्ताह मतलब डेढ़ से दो महीने पर ये अपने पीक पर होता है और उसके बाद दो चार महीने के आते आते ये हल्का हो जाता है, चार महीने बाद बहुत रेयर इंस्टेंसेज होते हैं। तो पी पी से मतलब हो गया है पीक, यू से मतलब अनप्रिडिक्टेबल, सडनली क्राइंग कर रहा है, कितनी देर करेगा कुछ नहीं पता है, उसके बाद चुप हो जाएगा, फिर वापस क्राई कर सकता है, तो this is unpredictable. R, R का मतलब है रेजिस्टेंट टू सूथ। आप कितनी ही कोशिश कर लीजिए, आपने उसको हिला हल्का हल्का जो भी आप अपनी तरफ से प्रयास कर सकते थे उसे चुप कराने के, लेकिन वो चुप नहीं हो रहा है, तो resistant to soothing. P U R P, P से हमारा यहाँ पर मतलब हो गया है कि आप जब बच्चे को देखेंगे तो ऐसे लगेगा कि उसे कहीं दर्द हो रहा है, पेन लुक लाइक फेस, पेट में दर्द है या बॉडी के किसी पार्ट में दर्द है उसको, कुछ इस तरह का सा आपको वो देखने को मिलेगा। एल, एल से मतलब है लॉन्ग बाउट्स ऑफ क्राइंग। पाँच, आप सोचेंगे पाँच मिनट रोएगा, दस मिनट रोएगा, लेकिन चुप ही नहीं हो रहा है, कई देर तक रोएगा, long bouts of crying. And last E, E से मतलब है इवनिंग, मतलब ये जो इस तरह के एपिसोड्स आ रहे हैं ये यूजुअली लेट आफ्टरनून में या इवनिंग में या नाइट के अंदर ज़्यादा रहते हैं, मॉर्निंग आवर्स में ये कम होते हैं, तो इसको हम बोलते हैं Purple Crying. तो दोस्तों अब ऐसा क्या किया जाए पेरेंट्स को कि बच्चा चुप हो जाए, ये अपना एक मेन टारगेट है, क्योंकि बहुत एप्रीहेंशन में पेरेंट्स जो है बहुत परेशानी के अंदर हैं कि कैसे बच्चे को चुप कराएं। तो यहाँ मैं आपको कुछ टिप्स बता रहा हूँ, जो टिप्स जो डॉक्टर हेनरी कॉर्प के द्वारा दिए गए हैं, उनको हम फाइव एस का नाम दिया गया है, फाइव एस। <clears throat> तो ये जो फाइव एस हैं इनके द्वारा हम कोशिश कर सकते हैं कि बच्चे को थोड़ा चुप कराया जाए। तो नंबर वन, स्वैडलिंग। हाँ, एक चीज़ मैं आपको यहाँ बता दूं कि ये जो टिप्स दिए गए हैं इसमें हमारा उद्देश्य ये रहता है कि बच्चे को ऐसा एनवायरनमेंट दिया जाए जैसा कि उसे जब वो माँ के पेट में था तब महसूस कर रहा था, मतलब जब वो वॉम के अंदर था वैसा एनवायरनमेंट उसे देने की कोशिश की जाती है कि शायद इस तरीके से वो चुप हो जाए। तो उसमें नंबर वन स्वैडलिंग। <clears throat> स्वैडलिंग के अंदर आप बच्चे को किसी कोई शॉल में या किसी ब्लैंकेट में रैप कर दीजिए। आप जब उसे रैप करेंगे तो वो एक सिक्योर फील करेगा, तो एक स्वैडलिंग है। दूसरे के अंदर हम उसे साइड में करवट दिला दीजिए, स्टोमक्स की तरह से, मतलब क्योंकि माँ के पेट में यूजुअली वो उसी पोजीशन में रहता है, तो एक तरफ करवट हो गई है साइड की तरफ या स्टोमक की तरफ से साइड वाला हो गया। नंबर थर्ड जो है दैट इज सूजिंग, मतलब कुछ इस तरह की सी आवाज़ें हों जो कि आपका बैकग्राउंड वाला जो है उसे चुप कराया जाए। जैसे कि इसमें देखा गया है वैक्यूम क्लीनर का वॉइस है, हेयर ड्रायर का वॉइस है, तो यदि ये आप ऑन करते हैं तो बच्चा चुप हो जाता है। तो आपका स्वैडलिंग हो गया है, आपके पास में साइड वाली जो करवट है वैसे हो गया है, थर्ड आपका सुशिंग हो गया है, फिर आता है स्विंगिंग। स्विंगिंग का मतलब एक रिदमिक मोशन, बहुत हल्का रिदमिक मोशन जो है वो आप दीजिए, that is known as swinging. And the last one is sucking, कुछ चूसने के लिए मुंह में दे दीजिए, कोई पैसिफायर वगैरह, तो ये आप दे सकते हैं। तो दोस्तों ये पांच एस हैं जो मैंने आपके साथ शेयर करें, आप इनको यूज कर सकते हैं, हो सकता है कि इनसे बच्चा चुप हो जाए। तो फ्रेंड्स ये भी संभव है कि आप ये सब जो टिप्स मैंने आपको बताए हैं, फाइव एस बताए हैं, ये सब करने के बाद भी बच्चा चुप नहीं हो, तो आप अपने बच्चे के डॉक्टर को या पीडियाट्रिशियन को दिखाइए, क्योंकि हो सकता है कि कोई इलनेस हो, इसे वो ही अच्छे तरीके से जज कर सकते हैं। तो पीडियाट्रिशियन को दिखा ले, वो यदि कहते हैं बच्चा ठीक है तो इट्स ओके. <clears throat> तो दोस्तों आज इस Video के द्वारा जो मैं चीज़ें आपके साथ शेयर करना चाह रहा था, तीन चीज़ें। पहली चीज़, जन्म के बाद शुरू के चार महीने में बच्चे का अत्यधिक रोना, ये जो Excess Crying है, सडनली एक स्वस्थ बच्चा अचानक रोने लग जाए तो ये एक नॉर्मल चीज़ है, इसको कभी भी एबनॉर्मल चीज़ के अंदर नहीं काउंट करें। Purple Crying को मैंने आपके सामने एक्सप्लेन किया है। सेकंड चीज़ जो बात है, कई बार मदर्स या मदर या फादर या कोई भी, आप अपने आप को रेस्टलेस मत होइए, एप्रीहेंसिव मत होइए, गिल्टी फील मत कीजिए। ये एक नॉर्मल फिनोमिना है, आपके खाने पीने से यूजुअली इसका कोई रिलेशन नहीं है। अपने आप को कूल रखें, पेशेंस पूरा का पूरा रखें, क्योंकि बहुत बुरी तरह से घबराए हुए मैंने पेरेंट्स को देखा हुआ है। And number third, seek a medical attention. आप अपने पीडियाट्रिशियन को, बच्चे के डॉक्टर को ज़रूर दिखा लीजिए। तो दोस्तों अब बात करते हैं वो सवाल जो मैंने आपसे इस Video के शुरुआत में पूछा था कि यूजुअली बच्चे को हिला रहे हैं, और अगर मान लीजिए तीन रात से, क्योंकि बच्चा तो दिन में सो रहा है, रात को रोने लग गया अचानक, इवनिंग की मैंने आपको बात बताई अभी कि इवनिंग में ज़्यादा एपिसोड्स होते हैं, आप तीन रात से सो नहीं पा रहे हैं, बच्चा रोए जा रहा है, तो फिर वो हिलाना और ज़्यादा हो जाता है। तो प्लीज़ ऐसा कभी मत करना, इसके अंदर उसको शेकन बेबी सिंड्रोम का खतरा है। आप जितना तेज़ उसे हिलाते हैं उसका रिस्क उतना ही बढ़ जाता है। उसकी ब्लड वेसल्स जो ब्रेन में है, आइज़ के अंदर जो ब्लड वेसल्स हैं, उनके फटने का खतरा रहता है, और इसको बोला जाता है शेकन बेबी सिंड्रोम। हमारे इंडिया में तो कितनी डेथ होती हैं पर ईयर वो तो मैं निकाल नहीं पाया, मुझे डेटा नहीं मिले, पर यूएस के अंदर पर ईयर वन थाउजेंड बच्चे इससे मरते हैं। ये एक तरह का चाइल्ड अब्यूज़ है। तो आपको उसको शेक नहीं करना है, हिलाना नहीं है, बहुत विगोरसली तेज़ी से नहीं हिलाना है, बहुत बड़ा खतरा रहता है। तो शेकन बेबी सिंड्रोम पे वैसे मैं कोशिश करूँगा कि एक Video बनाऊँ उसके ऊपर। तो दोस्तों आज जो चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर करी है, सम पॉसिबली मुझे विश्वास है कि आपको पसंद आई होंगी। आपको पसंद आए तो इस Video को लाइक करें, शेयर करें and please subscribe the channel. Thank you.